साथियो संसाय तारिस में अंग्रे भले चले गए लेकिन जन्ता को गुलाम रखने की मानसिक्ता यही पर कुछ लोगों के जहन में बो करके चले गए यही छोड़ गए थे इसलिए आज वादि के बाद के वर्षों में देश में ऐसा वर्ग खूप फला फुला जो सत्ता को अपना जन्म जात हक समझता था इन लोगों की बाद्शा ही मानसिक्ता ने देश की जन्ता को हमेशा अपना गुलाम माना 2014 में इस दबे कुचले सोसीत वंचीत वर्ग ने अपनी आवाज बुलंद की बाद्शा ही मानसिक्ता के लोग इस वर्ग की आवाज सुनने की दबाद छोड़ दीजे पल पल कुचलते रहते थे इसलिए हमारी सरकार के पहले कारकाल में ही बाद्शा ही मानसिक्ता वाले इन लोगों ने इन सोसीतों वंचीतों दलीतों पिछडों कोई मोका नहीं छोड़ा उनकी मजाब उड़ाने में हर पल उनकी मजाब उड़ाते रहे हमारी योजणाओं को हमारे कारकमों को निम्नस्टर का बताने की होड़ बढ़ाई है जब मैंने लाल के लिए से स्वच्च भारत अभियान की चर्चा की गावनों को गरीब को मेरी माताओं बहनों को इज़द कर देना सवचाले की सुवीदा जेने की बात जब मैंने की तो यहीं लोग क्या क्या नहीं कहते थे जब मैंने डीजिकलन इंडिया की बात की तो इदोंने अपनी ताकत पूरी ताकत उसे खारीज करने में देश के लोगों में भ्रम पैदा कर रहे हैं निराशा पैदा कर रहे हैं पूरी शक्ती जोग दी यह तर्ग दिये जाने वाले और यह कहने लगे देश में बड़ी आबादेर पड़ है अंजान है वो कैसे डीजिकलन इंडिया का लाब ले पाएगी साथियों जब हमारा मजाक उड़ाकर यह सफल नहीं हुए तो बादसाही मानसिक्ता वाले इन लोगों की नफरत और जादा बड़ गई उन्होंने कभी सोचा नहीं था कि दसकों दसक से हिंसा से जूज रहे जम्मु किश्मीर और नौर्थिस्ट में शान्ती का सूरज उगेगा इन्होंने कभी कलपणा भी नहीं की थी कि आर्टिकल 370 कभी इतिहास हो जाएगा जो काम दसकों तक सरकार चलाने वाले नहीं कर सके वो काम भाजपा सरकार कैसे कर रही है यह इन्हें पच्च नहीं रहा है इसलिए नफरत से भरे हुए लोग आज जूट पर जूट जूट पर जूट बोले जा रहे है अपने ब्रश्ट कर्मों का खुलासा होते देख यह बेचेन है हतासा से भर गए है इसलिए अब यह लोग इतने हतास इतने नराश हो चुके हैं कि अब एक ही रास्ता उनको दिख रहा है एक ही उपाई दिख रहा है और वो खुल करके कहने लगे हैं मोदी तेरी कब्रखोदेगी वो कब्रखोदरी की दमकी देने लगे बादसाही मानसिक्ता वाले इन लोगों को इन पार्टियों को एक बात पता नहीं है आदेश का धरीब देश का सामान्य मानवी देश का युवा देश की माताए बहने बेटिया दलित पीडित सोसित बंचित आदिवासी हर कोई भाजपा के कमल को खिलाने के लिए भाजपा के कमल की रक्षा कर ले के लिए पुदाल बन करके खड़ा हुआ है